सो हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आप सब कैसे हैं? I hope अच्छे से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, साथ में chart Reading जरूर कर रहे होंगे। आज की मार्केट में आप लोगों ने बहुत ही आनंद उठाया होगा और जैसे कि मैंने कल ही आपको बता दिया था कि मार्केट में देखिए कि कल है, जैसे कि आप जानते हैं कल है, मतलब 29 को है Monthly Expiry है। मैंने कल ही आप लोगों को अव-, अवगत करा दिया था। मतलब दुनिया भर के पता नहीं क्या-क्या लोग बोले जा रहे थे, इतना बड़ा मोमेंट आ जाएगा ऊपर की तरफ, मार्केट आज ही 47,000 चली जाएगी, मार्केट आज ही 48,000 चली जाएगी। लेकिन देख लीजिए क्या हुआ। मैंने आपको क्या बताया था, मैं स-, आपको कल ही बता दिया था कि मार्केट में मोमेंट आएगा, क-, आज ही आ सकता है, वो भी कितना पॉइंट का, 700 से 750 पॉइंट का मोमेंट हो सकता है कि आपको बैंक निफ्टी कल दे दे। मतलब कल की वीडियो मैंने ये बोला था। बताइए, सुने हैं ना आप भैया, आप सुने हैं कि नहीं सुने हैं? अगर आप सुने होंगे तो आपको यकीन आया होगा। मतलब सारी की सारी चीज, सारी कायनात पलट गई मेरे लेवल्स को मतलब फैल करने में, लेकिन फाइनली जो लेवल आए वो मुझे मिले। ये होता है देखिए chart Reading, chart practice, ये होता है एक एक पॉइंट, एक एक पॉइंट मेरे दोस्त मेरे भाई, मैं आपको एक एक पॉइंट बता देता हूं कि मार्केट यहां तक जाएगी, ये करेगी, ऐसा करना है। हाँ, मैं ये जरूर मानता हूं कि जब इतनी बड़ी रैली आती है, कोई बड़ी रैली जब होती है ना, तो कई जगह क्या होता है कि हम लोग मिस कर जाते हैं, उस ट्रेड को लेने में मिस कर जाते हैं। मिस करने का मेरा मतलब ये होता है कि जैसे जब बहुत बड़ी कैंडल अचानक से गिरावट आती है ना, तो जो हम प्लान करके रखते हैं वो हमको जनरली ज़्यादातर नहीं मिल पाता तुरंत के तुरंत। लेकिन जब ये हमारा कंफर्मेशन होता है कि अगर मेरे अब जो मैंने दिया हुआ है टारगेट, जहां पर मेरा ब्रेकडाउन कर दिया, तो फिर मुझे उसी डायरेक्शन में जाना है, चाहे कुछ भी कर ले मार्केट। और आप जानते हैं कि मैं उसी डायरेक्शन में जाता हूं, फिर मेरा मूड चेंज नहीं होता, नहीं नहीं मुझे यहाँ कॉल बाई कर लेना चाहिए, मुझे यहाँ पुट बाई कर लेना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं। अगर मेरा पुट बाई का डायरेक्शन है तो फिर मैं पुट ही बाई में जाऊंगा, चाहे कुछ भी हो। और आप जानते हैं मेरा ये भी एक रूल क्लियर है कि अगर मेरा एक बार टारगेट मिल गया, मुझे अगर लगता है कि हाँ मुझे Profit मिल गया, तो फिर मार्केट को मैं छेड़ता नहीं हूं, चाहे फिर वो कहीं चली जाए। ये है हकीकत और यही चीज़ मैं आपको ग्रुप में बताता हूं। यही चीज़ आप सबका सब लेवल, टोटल लेवल मैं आपको अपने ग्रुप में अपने मैसेज के माध्यम से आपको पहुंचाने की कोशिश करता हूं। हंसी हंसी मजाक मजाक में सारे के सारे मैसेज आपको दे देता हूं, ठीक है। तो चलिए डिस्कस करेंगे कि कल बैंक निफ्टी किस तरह से कामकाज कर सकती है, हमारा क्या प्रेडिक्शन होना चाहिए। कल जानते हैं कि मतलब कल है Monthly Expiry और बहुत सारे अभी यूट्यूब में छा जाएंगे, मार्केट में ये हो जाएगा, महारत हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, लेकिन कैसा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वो चलिए हम चार्ट के माध्यम से देखेंगे कि क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन उससे पहले हम आप सबसे रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ अगर हमारे चैनल में नए आए हैं आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में कमेंट जरूर करिएगा। और अगर आप हमारे सब, हमारे को सब्सक्राइब नहीं करते, वीडियो देख करके जरूर जाइएगा, मुझे दिक्कत नहीं है, लेकिन प्लीज़ वीडियो देख करके जाइएगा, हो सकता है आपको कुछ लेवल्स ऐसे मिल जाए जिसमें आपका भला हो जाए, ठीक है। मुझे देखिए, मैं आपको हमेशा बताता हूं, मुझे कुछ ज़रूरत नहीं है किसी चीज़ की। अगर मुझे ज़रूरत होती, मैं आपको यकीन दिलाऊं, मुझे अगर ज़रूरत होती ना तो मैं इसी चीज़ को अपने पेड ग्रुप में बेच सकता था, इसी चीज़ को, इसकी मैं फीस वसूल सकता था, सब कुछ कर सकता था, लेकिन नहीं, भगवान ने आप लोगों की, अगर खुश हैं आप लोग तो मुझे भगवान ने आप लोगों की खुशी के लिए इतना अच्छा मुझे हर चीज़ दे रखा है कि मुझे फिलहाल की रिक्वायरमेंट कुछ भी नहीं। आप यूँ समझिए, बस आगे मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है। इसलिए जो चीज़ मैं आपको बताता हूँ अपने दिल से बताता हूँ, बिल्कुल परफेक्टली बताता हूँ कि कोई गलती मेरे से ना हो जाए। मैं यही कोशिश करता हूँ कि अगर मेरा पैसा नुकसान होगा तो मेरे भाई का पैसा नुकसान होगा, ठीक है। मेरे द्वारा अगर किसी का पैसा नुकसान होता है, मेरे चार्ट प्रिडिक्शन में अगर कोई गलती होती है तो मैं ये मैं ये समझता हूँ कि मेरे भाई का किसी का पैसा गया या मेरा पैसा गया। अब यूँ समझिए आप कि मैं किस तरह से क्या लेवल से आपको दिखाने की यहाँ पर कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे, बहुत ज़्यादा बकवास हो जाती है फिर। तो सबसे पहले जानते हैं आप कि हम ये डिस्कस करते हैं कि हमारा क्या लेवल थे आज के, हमने क्या डिस्कस किया हुआ था, ठीक है, जानते हैं आप। और वो देखिए जरूरी होता है डिस्कस करना, क्यों जरूरी होता है? अगर वो चीज़ आप यहाँ पर नहीं देखेंगे, अगर आप वो चीज़ फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे तो फिर ट्रेड करने का कोई लॉजिक नहीं बनता, फिर आपको अगला चार्ट समझ में नहीं आएगा कि अगला चार्ट बोलना क्या चाह रहा है। मेरी बात समझ रहे हैं आप? इसलिए आपको प्रीवियस चार्ट भी देखना बहुत जरूरी होता है कि प्रीवियस हमने क्या बोला था और मार्केट ने क्या किया है, ठीक है। बाकी देखिए, अगर आपको ऐसा लगता है नहीं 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 ये सब बकवास है तो आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं। मैं फाइनली जो भी चार्ट का प्रिडिक्शन होगा वो आपको लास्ट में मिल ही जाएगा। लेकिन फिर भाई भैया मैं तो डिस्कस करूंगा कि हमारा ट्रेड क्या था, हमने कैसे सेटअप फाइंड आउट किया था। चलिए यहाँ पर देखिए बैंक निफ्टी से स्टार्ट कर देते हैं, इसके बाद हम फिर निफ्टी में चलते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने क्या बोला था आपको, ये रेंज थी, रेंज थी ये कि नहीं थी बताइए, ये रेंज थी ना। रेंज के मैं क्या बोला था कि जब तक मेरे मार्केट रेंज में forty six, forty six thousand eight hundred के ऊपर नहीं जाएगी हम कोई कॉल बाई नहीं करेंगे, जब तक 46,500 के नीचे नहीं जाएगी हम कोई पुट बाई नहीं करेंगे। मार्केट चाहे नाचती रहे चाहे कुछ भी करते रहे हम कुछ नहीं करेंगे। और आप यकीन करिए मार्केट कहां पर ओपन होती है, जहां पर मैंने बताया था। बहुत से लोग मेरे को एक कल कमेंट आया था, बोला आप तो हमेशा रेंज की ही बात बताते हो। अरे भैया मार्केट खुलती ही ऐसा है रेंज में, हम क्या करें और हम कहाँ की बात बता दें, क्या हम हवा में कोई तीर मार दें कैसा हो जाएगा? नहीं, जो लॉजिकली बात होती है हम वही बताते हैं। आप कमेंट में जो भी मर्जी कमेंट करते रहिए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो एक के कमेंट से मैं यहाँ पर इतने मेरे सात हज़ार आठ हज़ार सब्सक्राइबर हैं, इतने मेरे व्यूवर्स हैं, मैं उनको गड्ढे में नहीं डाल सकता हूँ, समझिए ये बात, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैंने क्या बताया था आपको, मार्केट अगर रेंज में खुलेगी, रेंज में खुल करके अगर ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी तो इसका क्या लेगी, रेजिस्टेंस लेगी। क्लियर बोला था आपको कि नहीं बोला था? मार्केट ने वही किया, इसका रेजिस्टेंस लिया, रेजिस्टेंस लेकर के मार्केट नीचे आएगी। मैंने क्या बोला था कि भले रेजिस्टेंस लेती है, भले नीचे आती है, मुझे यहाँ पर नहीं करना है, भले नीचे आएगी यहाँ पर मन करेगा मेरा पुट बाई करने का, नहीं करेंगे। इसके बाद मार्केट क्या करेगी, हो सकता है इसके नीचे अगर ऊपर जाए तब भी मुझे कुछ ट्रेड नहीं करना। मैंने फाइनली आपको बार बार बोला था कि अगर मार्केट किसी भी टाइम 46,500 के नीचे आएगी तो हम पुट बाई करेंगे। इसके बाद अगर मार्केट 46,800 के ऊपर जाएगी तो हम कॉल बाई करेंगे। आप मैसेज चेक कर सकते हैं मेरे। अच्छा, अगर 46,500 के नीचे ब्रेकडाउन करेगी तो हमारा पहला टारगेट कहाँ तक होगा, मैंने आपको बताया था 46,365 का टारगेट मेरा पहला होगा। इसके बाद मैंने क्या बताया था, इसके बाद हम यहाँ पर जो भी होगा Profit हम यहाँ पर बुक कर लेंगे, जैसा भी करना होगा हम बुक कर लेंगे। इसके बाद फर्दर, फर्दर मैंने आपको बताया था कि 46,300 के नीचे अगर मार्केट यहाँ पर गई, आप यकीन करिए आपको यहाँ पर 46,055 का लेवल आपको देखने को मिलेगा। ये तीन दिन से मैं बोल रहा हूँ, तीन दिन से बोल रहा हूँ मेरे दोस्त, और आप यहाँ पर देख लीजिए आपको लेवल मिला है कि क्या मिला है।
लेवल मिला है या नहीं मिला है 55 का, जीरो फिफ्टी फाइव का लेवल यहाँ पर चेक करिए ना दोस्त, यहाँ पर चेक कर सकते हैं आप, यहाँ पर चेक करिएगा ये वाला लेवल, ठीक है, ये लेवल चेक करिए, ये लेवल चेक करिए, कितने लेवल चाहिए था बताइए। अगर मैं गलत बोलता हूँ तो आप बोल सकते हैं मुझे। Forty six thousand zero fifty five का लेवल था या मैंने दिया था या नहीं दिया था, आप बताइए, ठीक है। बाकी मुझे कुछ बोलने की जरूरत नहीं है। और मैंने इसके बाद क्या बोला था अपने ग्रुप में, मैंने बताया था जब यहाँ से मार्केट इस जगह यहाँ पर सस्टेन कर रही थी यहाँ पर, ठीक है, यहाँ से लेकर के जब वापस गई थी ना यहाँ पर, तब मैंने क्या बताया था, ये 46,300 का रेजिस्टेंस लेगी, मार्केट वापस आएगी नीचे। देखिए भैया मैं इतना ही बता सकता हूँ, यही मेरा काम है, ये सब कुछ बना करके आपको दे देता हूँ कि यहाँ से मार्केट नीचे आएगी और कितना जाएगी, बुक करना आपके हाथ में है कि आप क्या करना है, समझ रहे हैं आप। चलिए ठीक है, तो ये तो हो गया आपका बैंक निफ्टी में अच्छा मोमेंट मिला होगा। मैं मानता हूं कि यहाँ पर इस जगह आपने कैच नहीं कर पाया होगा। देखिए ये है 15 मिनट का चार्ट, यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर आपके सामने चलता हूँ 5 मिनट के चार्ट में, ठीक है भाई, 5 मिनट के चार्ट में भी बताना जरूरी होता है। आप खुद बताइए, बहुत से ट्रेडर ये मुझे बोलेंगे, बोला सर क्या करूं, आ, मुझे मूवमेंट कैच नहीं मिला। आप एक, एक बात बताता हूं मैं आपको, एक बात बताइए, ये जो 5 मिनट की कैंडल, आप भी 5 मिनट के ट्रेड करते हैं कि नहीं करते? करते हैं। ये पहले जो कैंडल 5 मिनट के नीचे ब्रेकडाउन दिया है, ये किसके नीचे दिया है? दिया है ना 46,500 के नीचे, आया कि नहीं आया? आया है, ये तो आपको पता है। अच्छा आप ये बताइए, जब ये 46,500 के नीचे आया तो मैं मानता हूँ आपने इस कैंडल में ट्रेड नहीं लिया, लेकिन आप इस कैंडल में तो ट्रेड ले सकते थे ना। जो सेकंड कैंडल बनना शुरू हुई तो आप यहाँ पर ट्रेड ले सकते थे कि नहीं ले सकते थे? मैंने आपको क्लियर बताया था कि अगर ये इसको नीचे ब्रेकडाउन किए करेगा तो आपको ये टारगेट तो 100% मिलेगा। मैंने 100% लिख के दिया था, ऐसे करके दिया था मैंने, 100% टारगेट आपको ये मिलेगा, गारंटी के साथ बोला था। तो अगर आप 46,400 में भी एंट्री करते, 46,400 में भी अगर आप एंट्री करते हैं तो आप बताइए यहाँ पर आपको टारगेट ये मिला कि नहीं मिला? लगभग मतलब आपको यहाँ पर हाथों हाथ 100 पॉइंट का तो हाथों हाथ टारगेट मिला। इसके बाद आप निकलते निकलते अगर आप वहां पर सिर्फ एग्जिट बटन दबाते ना, तब भी आपको यहाँ पर 50 पॉइंट मिल जाता, जो कि मुझे मिला है, ठीक है ना, जो कि मुझे मिला है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। मैं भी इसमें ये पहले वाले कैच नहीं कर पाया था, हम, हम तो कहीं निफ्टी में ही खोए हुए थे, लेकिन तब तक मैं पता चला यहाँ पर तो बम फट गया। तो ये मेरी पहली कैंडल छूट गई थी यहाँ पर, ठीक है, पहली कैंडल छूट गई। तो जैसे पहली कैंडल छूटी तो मैं दूसरी कैंडल में तुरंत के तुरंत इसको कैचअप किया और पकड़ लिया। और आप देखिए जो ट्रेडर होता है ना, वो ऐसा नहीं करता कि नहीं वो सिर्फ 5 मिनट की कैंडल देखता है, वो कई बार क्या करता है, अब ये 5 मिनट की है, यहाँ पर वो क्या करेगा, 3 मिनट की भी कैंडल देखता है, 3 मिनट की कैंडल देखेगा, इसके बाद 1 मिनट की कैंडल देखेगा, इसके बाद जो भी उसको अच्छा लगता है वो कैंडल देखता है वो, ठीक है। मेरी बात समझिएगा, मैं आपको कई बार चार्ट में 1 मिनट की भी कैंडल आपको यहाँ पर मिला करके देता हूँ, तो इसका रीजन यही है दोस्त, इसका रीजन यही है, आप समझा करिए मेरी बात, आप समझते हैं ना, समझा करिए इसका रीजन क्या होता है। यही होता है कि यहाँ पर आपको अगर आप यहाँ पर मतलब सही से आप जानकारी रखते हैं, ट्रेड करते हैं, तो आपको सब कुछ मिलेगा, यहाँ पर कोई दिक्कत का यहाँ पर कोई इशू नहीं आएगा आपको। मेरी बात समझिए, आपको यहाँ पर पूरा आपको एंट्री का मौका दे रही मार्केट, कहीं कसर नहीं छोड़ रही। चलिए ठीक है, ये हो गया। इसके बाद हम यहाँ पर चलते हैं निफ्टी में भी थोड़ा सा आपको बता देते हैं, नहीं तो फिर वीडियो बहुत लंबी होती, खींचता जाता हूँ मैं। चलिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या कंडीशन बनी थी। यहाँ पर मैं चलता हूँ पहले पंद्रह पाँच मिनट के चार्ट में। पाँच मिनट के चार्ट में शायद आपको ज़्यादा समझ में आ जाता है, इसलिए मैं पाँच मिनट। अब बताइए मैंने कल बोला क्या था, एक, एक बंदा पता है क्या बोला, मैं, मैं, मैं ऐसे करके मैं, मतलब कमेंट कर रहा था, बोला मैंने क्या बोला था, आपने क्या, अरे भैया मैंने ही तो बोला था तभी तो आप कर रहे हो, अब आप ही अगर बोल लोगे तो फिर मैं कैसे समझाऊंगा, ठीक है। तो प्लीज़ अगर मेरी बातों को थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है ना तो बुरा मत मानिएगा भैया, मैं अंगूठा छापूँ क्या करूँ, दसवीं पास हूँ किसी तरह से खींच खाँच के, अब जैसे बोला जाता है वैसे बोलता हूँ, ठीक है। अब आप लोग जो कमेंट कर दे तो हो सकता है आप लोग वीआईपी लोग हो और बड़े बड़े हो गए भैया, पढ़े लिखे, तो हम क्या बताएं, ठीक है। लेकिन चलिए आप ये सोचिए कि एक अनपढ़ के पास भी इतने अगर मेंबर्स हैं तो बहुत बड़ी बात होती है, आप यही समझिएगा, और क्या बताएं, ये सब भगवान का दिया हुआ है और कुछ नहीं, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या है, मार्केट क्या किया, यहाँ पर बोलना मैं क्या चाह रहा हूँ, मैंने बताया क्या था, यहाँ पर मार्केट ये रेंज है, रेंज में बोला था, रेंज में मार्केट खुलती है, रेंज में खुलने के बाद मार्केट क्या किया, यहाँ से यहाँ से इस तरह से आया। मैंने आपको ये दो ट्रेंड लाइन आपको खींच करके दिया था, मैंने बोला था जब तक ये ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन ब्रेकआउट नहीं करेगा हम कोई भी ट्रेड नहीं करेंगे। अगर यहाँ पर मिलती है मार्केट, मैंने ये बत-, ये भी बताया था, अगर यहाँ पर मार्केट मिलती है इस जगह, आप यहाँ पर चाहें ऊपर जाने लगे तो आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं, इस जगह मिलती है आपको, यहाँ पर आप पुट बाई करके स्कैल्पिंग कर सकते हैं, यहाँ तक आपको टारगेट मिलेगा। अरे भैया बताया था कि नहीं, थोड़ा कमेंट जरूर कर देना, बोला था कि नहीं बोला था, ठीक। अच्छा फिर मैंने क्या बोला था और बताता हूँ आपको। यहाँ पर मैंने किसी भी टाइम बोला था कि अगर मार्केट किसी भी टाइम यहाँ पर हम कॉल कब बाई करेंगे, आपको ये बताया कॉल कब बाई हम करेंगे, जब, जब निफ्टी जो है तो 21,250 को ऊपर ब्रेकआउट करेगी तब हम कॉल बाई करेंगे, अदरवाइज हम कोई कॉल की पोजीशन बाई नहीं करेंगे। क्लियर था, है ना, यही बात थी ना। अगर आप सिर्फ चार्ट देखते हैं, आप हमारे, हमारे ग्रुप में नहीं है तब भी कोई दिक्कत नहीं है। मैंने आपको ये बात बोला था तो ये बात हो गया। इसके बाद मैंने दूसरा चीज़ क्या बोला था आपको कि अगर यहाँ से 20,200 मतलब 50 से मार्केट यहाँ से यहाँ इधर से कहीं से 40 से रिटर्न होने लगेगी, आप यहाँ पर पुट बाई करेंगे और आपका टारगेट यहाँ तक मिलेगा। पहला टारगेट ये दिया था आपको, और मैंने ये बोला था यार 10 से 20 पॉइंट बुक करिए, झंझट खत्म करिए, इसके बाद हम फिर नेक्स्ट टारगेट, नेक्स्ट टारगेट की तरफ मूवमेंट करेंगे हम। यहाँ पर आपको मिला था ये टारगेट, ओके। <coughs> इसके बाद मैंने क्या बताया फर्दर, क्या बताया था ये बताइए। मैंने बोला था 22,171 का किसी भी टाइम मार्केट ब्रेक डाउन करती है, ध्यान रखिएगा बात, मैं अपनी बात से मुकरता नहीं हूं दोस्त, चाहे मैं गलत हो जाऊं तब भी मैं आपको बताऊंगा कि हाँ मैंने गलत बोला है, अगर मैं सही हो जाऊंगा तब भी मैं बताऊंगा आपको सही कि हाँ मैंने सही बोला है, ठीक है। समझिए क्यों, इसका रीजन है मेरा बोलने का कि यहाँ पर मैं सिर्फ अकेले अपने आप को नहीं यहाँ पर शो कर रहा हूँ, मेरे देखने वाले यहाँ पर इतने व्यूवर्स हैं, उनको मैं यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। तो मैं गलत कै-, कैसे बोलूँ, अरे मैं गलत कैसे बोलूँ भैया, मेरा तो दिल नहीं गवाही देता कि मैं गलत बोलूँ आपके सामने, ठीक है। जो गलत बोलता होगा वो बोलता होगा। देखिए यहाँ पर बात यह हुई थी कि 22,171 के नीचे अगर ब्रेकडाउन करती है निफ्टी तो आपको यहाँ पर 22,134 का 30 का लेवल देखने को पहला मिलेगा। अगर इसका भी ब्रेकडाउन करती है निफ्टी तो आपको यहाँ पर 22,080 का लेवल देखने को मिलेगा। क्लियर था?
तो भैया क्लियर था या नहीं था? तीन ही टारगेट थे। मैंने कल के प्रिडिक्शन में आपको तीन टारगेट बताए थे। चौथा टारगेट मेरा ग्रुप में बताया हुआ था। क्या बताया हुआ था चौथा टारगेट? कि जिस टाइम भी, जिस टाइम भी निफ्टी यहाँ पर 22,000 का ब्रेकडाउन देगी, 22,000 का ब्रेकडाउन देगी, उस टाइम आपको यहाँ पर 50 से 60 पॉइंट का मोमेंट मिलेगा, 50 से 60 पॉइंट का मोमेंट मिलेगा। ये मैंने ग्रुप में यहाँ पर बताया हुआ था। मेरे ग्रुप वाले भी कमेंट कर सकते हैं मैंने बोला था या नहीं बोला था। मैं मानता हूँ हो सकता है बहुत से लोग ये मिस कर गए होंगे, बहुत से लोगों ने बहुत अच्छी प्रॉफिट किया। मैंने एक स्क्रीनशॉट भेजा था। देखिए मैं अपने ग्रुप में बहुत कम स्क्रीनशॉट आपको भेजता हूँ, इस चीज़ का बुरा मत मानिएगा। देखा मेरे शौक नहीं है किसी का प्रॉफिट आपको दिखाना, मेरी बात समझ रहे हैं? तो इसलिए मैं आपको प्रॉफिट का स्क्रीनशॉट नहीं शेयर कर सकता हूँ, ना ही मैं किसी का ज़्यादातर लॉस का स्क्रीनशॉट शेयर करता हूँ। ओके, तो यहाँ पर तो ये तो चलो, अगर बहुत से लोगों का मोमेंट यहाँ पर हो सकता है मिस कर गया हो ये वाला मोमेंट, लेकिन आप खुद बताइए कि ये मोमेंट जो आपको मैंने बताया था यहाँ पर कि जिस टाइम भी मार्केट, मार्केट जब यहाँ से रिटर्न गई थी, किस जगह से रिटर्न गई थी, इस जगह से जब रिटर्न गई थी मार्केट, यहाँ से जब इस तरह से रिटर्न गई थी ना मार्केट यहाँ पर, तब मैंने आपको बताया था, क्या बताया था कि 22,000 के ऊपर, 22,000 के ऊपर यहाँ पर कॉल राइटर अपनी ओपन इंटरेस्ट को क्रिएट कर रहे हैं, मार्केट ऊपर नहीं जाएगी। ठीक है, दूसरी बात मैंने ये बताया था कि अगर मार्केट यहाँ पर निफ्टी अगर 22,000 को यहाँ दोबारा ब्रेकडाउन करेगी तो आपको यहाँ से 50 से 60 पॉइंट का यहाँ पर टारगेट मिलेगा, 50 से 60 पॉइंट का यहाँ पर टारगेट मिलेगा। और आपको यकीन नहीं होगा ना, जैसे इस जगह इसने ब्रेकडाउन किया था ना, इस बार कौन सी जगह का ब्रेकडाउन किया था दोस्त, ये वाला, ये वाला ब्रेकडाउन जब ये हुआ था ना, आप यहाँ से लेकर के यहाँ तक का आप यहाँ पर बता देना कि कितने पॉइंट का टारगेट मिला था। ये होता है लॉजिकली ट्रेड, खत्म। बहुत है इतना, मैं बोलता हूँ बहुत है एक ट्रेडर के लिए। अगर आपने अपने डिसिप्लिन को फॉलो किया ना, आपको इतना बड़ा मोमेंट मिल जाना, इतना बड़ा, दुनिया जाए कहीं भी जाए, मार्केट जाए कहीं भी जाए, आपको मतलब नहीं होना चाहिए। प्लीज प्लीज भैया गलती मत कर देना। एक भैया ने मुझे को फ़ोन किया था और उनको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा था मार्केट में। मैंने उनको बताया था कि मार्केट यहाँ तक जाएगी। दोबारा उन्होंने मेरे को पता है क्या बोला, जब उनको पुट में भी प्रॉफिट हो गया, बोला सर आप कॉल ले लूँ क्या? अरे मैंने बोला भैया क्या अभी पेट नहीं भर रहा है, मत करो ऐसा। देखिए मैं किसी को बुराई नहीं कर रहा हूँ, बट मेरा, मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ कि अगर आपको ना प्रॉफिट आ गया है सुबह सुबह, अगर आपको सुबह के बजाय मान लो दोपहर दो घंटे के बाद प्रॉफिट आ गया, मत करो ट्रेड। मार्केट में आप जितनी बार आप चार्ट देखेंगे ना, जितनी बार आप कैंडल देखेंगे ना, उतनी बार आपका दिल करेगा इस मार्केट के अंदर ट्रेड करने के लिए। इस मार्केट से लॉस बचाने का सिर्फ एक ही उपाय है, अगर आपका लॉस हो गया तो आप मार्केट को बंद कर दीजिए, अगर आपको प्रॉफिट हो गया तो मार्केट को बंद कर दीजिए। आप यकीन करिए बहुत पैसा कमाएंगे, आप बहुत पैसा कमाएंगे। और मेरे इस ग्रुप में ऐसे ऐसे बंदे हैं, ऐसे ऐसे बंदे हैं जो मेरे सिखाए हुए शिष्य हैं, जिन्होंने सिर्फ दो से तीन महीना सीखा मेरे से इस तरह से chart Reading और आज पैसा वो कमा रहे हैं। लेकिन उनका रूल है कि वो एक लाख से ज़्यादा ट्रेड नहीं करते हैं, एक लाख से ज़्यादा ट्रेड नहीं करते। अगर उनका लॉस हो गया तो बुक करके चले जाते हैं, उनका प्रॉफिट हो गया तो बुक करके चले जाते हैं। इसलिए मैं आप न्यू ट्रेडर को बताना चाहता हूं कि आपको भी ये रूल अपनाना पड़ेगा। कुछ नहीं है मार्केट में, यही चीज़ है और कुछ नहीं। ठीक है, तो चलिए बहुत बकवास हो गई, पंद्रह मिनट ऐसे चले गए, तो यहाँ पर सारा चीज़ मैंने आपको बता दिया। अब हम डिस्कस करते हैं कल के बारे में। कल एक्सपायरी भैया जो कि अब मेरा था पूरा मूड, पूरा मेरा उद्देश्य, मेरा पूरा दिमाग कि मार्केट आज ही मोमेंट दे देगी, तो कल क्या करेगी, जो सब लोग इंतजार करते रहते तो मार्केट कल हो सकता है कि साइडवेज हो जाए कल एक्सपायरी के दिन, क्योंकि यहाँ पर सब इंतजार करते नहीं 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 बहुत बड़ा मूवमेंट आएगा, फलाना आएगा, ढमका आएगा, तो भैया हो सकता है मार्केट कल साइडवेज हो जाए, ठीक है। और अगर साइडवेज नहीं हुई तो किस तरह से आपको ट्रेड करना है यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम चार्ट में देखते हैं, निफ्टी में ही चलो, निफ्टी से स्टार्ट कर देते हैं। निफ्टी में आपको क्या ट्रेड करना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए भैया, बहुत सिंपल तरीका है। पंद्रह मिनट के चार्ट में आप चले जाइए। जब आप पंद्रह मिनट के यहाँ पर चार्ट में चले जाएंगे ना, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा क्लियरिटी अच्छी नज़र आ जाएगी। अब ये जो ट्रेंड लाइन्स है ना, बहुत से लोग बोलते हैं बोला सर ट्रेंड लाइन्स है, ट्रेंड लाइन भैया मेरी हर एक लेवल को रिस्पेक्ट करती है, आप यकीन करिए हर एक लेवल को रिस्पेक्ट करना चाहती है और जानती है मेरे ट्रेंड लाइन लेवल को किस तरह से रिस्पेक्ट किया जाता है। तो मार्केट ने फाइनली क्या किया है, यहाँ पर जो मार्केट ने लो बनाया है, इस जगह का लो बनाया है कहीं या twenty one thousand nine hundred two zero के अराउंड किसने लो बनाया, क्लियर हुआ। लेकिन जो क्लोजिंग दिया मार्केट ने, निफ्टी ने जो क्लोजिंग दिया वो दिया है twenty one thousand, sorry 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 ये ट्वेंटी, हाँ okay, twenty one thousand nine hundred fifty one का जो इसने क्लोजिंग दिया, ओके, बहुत बढ़िया बात है। तो ट्रेड हमको किस तरह से करना चाहिए, ट्रेड करने का सिंपल राजी का भैया, अगर इस यहाँ पर मार्केट मान लीजिए रेंज में खुले, ठीक है, मार्केट मान लीजिए कि रेंज में खुलती है, रेंज का मतलब है ये और ये, कितना रेंज कितनी है आपकी ट्वेंटी टू थाउजेंड से लेकर के और आज का जो लो है ये twenty one thousand nine hundred two zero, ये आपकी रेंज बनेगी। क्योंकि मार्केट जो काफ़ी वोलेटाइल हुई थी इसलिए आपकी रेंज ये बनेगी। तो अगर ये रेंज बनती है, इस रेंज में कहीं मार्केट खुलती है, ठीक है, इस तरह से अगर कल के लो का ब्रेकडाउन करती है, ध्यान रखिएगा दोबारा बता रहा हूँ, कल के लो मतलब आज अगर ये twenty one thousand nine hundred two zero का ब्रेकडाउन करती है नीचे की तरफ, आपका लेवल यहाँ पर जो निकल करके आ रहा है, ये जो ट्रेंड लाइन आप देख रहे हैं, मैं आपको दिखाऊंगा, बनाऊंगा ट्रेंड लाइन आपको बना करके दूंगा। ये मेरी पहले ट्रेंड लाइन का ये लेवल आपका यहाँ पर होगा। दूसरा मेरा जो रजे मतलब सपोर्ट होगा मार्केट का, ये वाला सपोर्ट होगा, ध्यान रखिएगा कितना है सपोर्ट यहाँ पर आ रहा है। आप चाहें तो यहाँ पर लाइन ड्रा करके देख सकते हैं, ये जो मेरा सपोर्ट आ रहा है ये अराउंड अराउंड कहाँ पर आ रहा है, प्लीज़ नोट करिएगा, ये आपको शायद काम आ जाए कल, ठीक है। ये जो मेरा सपोर्ट आ रहा है ये यहाँ पर, राइट, मेरी बात समझ रहे हैं, ये आपका सपोर्ट यहाँ पर, यहाँ तक मार्केट आने की कोशिश कर सकती है twenty one thousand eight hundred twenty five. Clear हुआ। मार्केट का जो नीचे का, मैं दोबारा आपको बता रहा हूँ, मार्केट का जो मेरा नीचे का जो टारगेट है वो है twenty one thousand eight hundred twenty five का, लिख देता हूँ twenty one thousand eight hundred twenty five का। मेरे दोस्त एक चीज़ यकीन ध्यान रखिएगा कि मार्केट यहाँ से आने के बाद फुल रिटर्न रिटर्न हो सकती है, इसमें कोई शक नहीं है। और अगर गलती से गलती से मार्केट ने इस जगह का ब्रेकडाउन किया, गलती से मार्केट ने इस जगह का ब्रेकडाउन किया, याद रखिएगा अगर twenty one thousand eight hundred twenty five के नीचे मार्केट अगर सस्टेन कर गई आपकी पंद्रह मिनट, तो आपके नेक्स्ट लेवल ये और नेक्स्ट लेवल ये खुले हुए हैं, इसको आप भूलिएगा मत। आप यहाँ पर नोट कर लीजिए, नोट करिए, प्लीज़ नोट करिए, twenty one thousand seven hundred.
sixty seven and twenty one thousand six hundred eighty four. ठीक है, मेरे तरफ से मार्केट यहाँ से रिकवरी करनी चाहिए। क्यों रिकवरी करेगी वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, बताऊंगा। लेकिन फिर भी देखिए मार्केट है, मार्केट का मूड कुछ नहीं होता, कुछ कोई नहीं जान सकता। अगर इसका ब्रेकडाउन की और इसके नीचे सस्टेन किया तो मैं आपको लेवल यहाँ पर बता दिया हूँ। क्लियर हुआ, मेरी बात समझ गए? लेकिन आपको, आप ट्रेडर हैं, आपको बहुत बड़े यहाँ पर लालच की, यहाँ पर लालच में नहीं पड़ना चाहिए। तो आपको ट्रेड कहाँ पर करना है, इसके नीचे अगर ब्रेकडाउन करती है बिल्कुल आप यहाँ पर पुट बाई करिए, सबसे पहला टारगेट आप यहाँ पर बुक कर लेंगे। मेरी बात समझिएगा, आपको यहाँ पर लगभग 100 पॉइंट का टारगेट आ रहा है। आपका काम यहाँ पर होना चाहिए कि अगर आप यहाँ पर 50 पॉइंट का भी मूवमेंट आपको मिल जाता है तो इसका मतलब यह है कि प्रीमियम में आपके कम से कम 25 से 30 पॉइंट का, 25 से 30 पॉइंट का इंक्रीमेंट हो जाएगा। मेरी बात समझ रहे हैं, 25 से 30 पॉइंट का इंक्रीमेंट हो जाएगा, जो कि एक छोटे ट्रेडर के लिए बहुत बड़ा Profit होता है। प्लीज़ अवॉइड करिएगा, कल एक्सपायरी गलती मत कर दीजिएगा, नहीं तो आज का Profit पूरा का पूरा Profit आपका मार्केट कल ले जाएगा। यकीन करिए आज का पूरा Profit कल मार्केट आपका ले जाएगा, आपको छोड़ेगा नहीं। तो इसलिए जो मैं चीज़ बता रहा हूं आपको उसका ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। ओके, ये तो हो गया नीचे के केस में। अब मान लीजिए मार्केट यहाँ पर 22,000 के ऊपर चलना शुरू करती है, यहाँ पर ध्यान रखिए 22,000 के ऊपर मार्केट शुरू चलना शुरू करती है। आपका जो ऊपर का टारगेट ये आ रहा है कौन सा, twenty two thousand, twenty two thousand zero eight zero का, यहाँ तक मार्केट ऊपर जाना चाहिए। और अगर इसके ऊपर ब्रेक आउट करता है तो थोड़ा सा ये देखिए रिस्क तो रहेगा, काल के तरफ थोड़ा सा रिस्क रहेगा। मैं आपको दोबारा बताना चाहता हूँ, काल की तरफ थोड़ा सा रिस्क रहेगा। क्या रिस्क रहेगा? अगर मार्केट रेंज में खुल करके ऊपर चलती है तब तो रिस्क रहेगा, लेकिन दोस्त अगर मार्केट यहाँ पर गलती से यहाँ पर यहाँ से जा करके फिर ऊपर जाएगी ना, तो ये फुल मूवमेंट आपको मिलेगा यहाँ पर, और यहाँ तक का टारगेट आपको फिर मिलेगा। मैंने पूरी कंडीशन आपको बताए दे रहा हूँ, भूलिएगा मत, नोट कर लीजिएगा, पेपर में नोट करिएगा, ठीक है। तो अगर यहाँ पर रेंज में खुलती है, मान लीजिए यहाँ पर यहाँ रेंज में खुले, जैसे कि यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ दोबारा, अगर ये रेंज में खुले, इतने बड़े रेंज में खुले, ठीक है, अगर यहाँ पर खुल करके ऊपर जाए तब तो बहुत बढ़िया, तब तो आप हंड्रेड परसेंट कॉल बाई करिए और आपका टारगेट यहाँ तक, यहाँ तक मिलना चाहिए। मतलब अगर आप ये twenty one thousand nine hundred six zero के ऊपर आप यहाँ पर कॉल बाई करते हैं, ठीक है, तो आपका जो यहाँ पर टारगेट होगा तब तो आपको यहाँ पर सीधे सीधे आपको ट्वेंटी टू थाउजेंड का जो साइकोलॉजिकल लेवल है पहले ही आपको टारगेट मिल जाएगा। उसके बाद फर्दर आपको twenty two thousand zero four zero तक के आपके लेवल यहाँ पर मिलेंगे। तो ये बेटर ट्रेड होगा अगर twenty one thousand one hundred nine six zero के ऊपर आप पकड़ पाएँ तो, ठीक है, आप तुरंत तुरंत बुक कर लेंगे और झंझट खत्म कर देंगे सुबह वाली। क्लियर हुआ ये चीज़? अच्छा, अब किसी भी टाइम मार्केट मान लीजिए कि twenty two thousand zero eight zero के ऊपर जाती है, किसी भी टाइम मार्केट twenty two thousand zero eight zero के ऊपर जाती है, तो मेरे जो लेवल हैं वो आपको क्लियर यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। Twenty two thousand one hundred two zero का पहला लेवल, इसके बाद twenty two thousand one hundred thirty four का दूसरा लेवल, उसके बाद twenty two thousand one hundred seventy one का आपका तीसरा लेवल।
सब के सब लेवल वही मेरे पुराने हैं, कोई मैंने यहाँ पर नया लेवल नहीं बनाया, सिर्फ मैं नीचे का लेवल आपको यहाँ पर बता दिया हूँ, बाकी सारे के सारे मेरे लेवल्स वही बने हुए हैं, समझ गए। निप-, बैंक निफ्टी, सॉरी निफ्टी में आपको ट्रेड करने का, आप gap, gap up gap down के केस में भी सुन लीजिए थोड़ा सा। अगर मार्केट मान लीजिए गैप डाउन खुलती है, यहाँ पर गैप डाउन खुल गई, तो भैया एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो यहाँ पर पुट बाई करके गए हैं, यहाँ पर पुट बाई करके गए ना, उनको Profit होगा, ठीक है। Profit होगा तो मार्केट ऐसा करने नहीं देगी। क्या करेगी market, gap up gap down खुल करके तुरंत के तुरंत सूटअप ऊपर जाने की कोशिश करेगी। क्यों ऊपर जाने की कोशिश करेगी? क्योंकि जब मार्केट यहाँ पर नीचे क्लोजिंग दिया है ना, जब मार्केट यहाँ पर नीचे क्लोजिंग दिया तो सबको दिख रहा है यहाँ पर कि मार्केट नीचे जा रही है और सब यहाँ पर पुट बाई कर रहे हैं। तो मैं बता रहा हूँ आपको कि अगर गैप डाउन खुलती है तो सूटअप करके ऊपर जाएगी, आपको बहुत अच्छा मौका मिलेगा गैप डाउन के केस में यहाँ पर कॉल बाई करने के लिए, और ये अपॉर्चुनिटी आप मिस मत करिएगा। आपको यहाँ पर तुरंत के तुरंत अच्छा खासा यहाँ पर 40 से 50 पॉइंट का आपकी अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पर आपको मिलेगा, आप बुक करके निकल जाएगा। क्लियर हुआ? मार्केट गैप अप खुल जाए तो गैप अप के केस में मान लीजिए कि 22,000 से ऊपर खुल जाए मार्केट, तो बहुत बढ़िया बात है। 22,000 से ऊपर खुलती है, आप चुपचाप थोड़ी देर वेट करिएगा, अब मार्केट के यहाँ पर डायरेक्शन देखिएगा क्या करती है। अगर मार्केट यहाँ पर 22,004 ये इसके ऊपर सस्टेन करती है, ध्यान रखिएगा मैं दोबारा आपको बताना चाहता हूँ, 22,040 के ऊपर, या यूँ कहिए आप सिंपल बात है कि 22,050 के ऊपर अगर सस्टेन करती है तो आपको यहाँ पर कॉल बाई करना चाहिए। फिर आपको टारगेट यहाँ पर वही मतलब 50 पॉइंट के टारगेट आपको पहला, फिर यहाँ पर 100 पॉइंट का टारगेट आपका दूसरा होगा। तो इस तरह से ऊपर के लेवल्स थोड़ा सा क्या है, कष्टदायक हैं, नी-, लेकिन नीचे के लेवल्स आपको क्लियर मिलेंगे। अब नी-, नीचे के लेवल्स जब ऊपर जाएंगे, मतलब समझ रहे हैं आप, अगर आपको अच्छा ट्रेड तभी मिलेगा जब ये कहीं पर, मैं दोबारा आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर मार्केट इस जगह आ जाए और यहाँ से सस्टेन करके ऊपर जाए, बहुत बढ़िया परफेक्टली आपको यहाँ पर कॉल बाई करने का मौका मिलेगा। आप इसको आप बिल्कुल ट्रेड करिएगा, आपको टारगेट आपको यहाँ पर लंबा और ये लंबा बिल्कुल मिलेगा, कोई शक नहीं है। मेरी बात समझ रहे हैं? चलिए हम कुछ ट्रेंड लाइन्स आपको ड्रा करके यहाँ पर दिखाना चाहते हैं कि ट्रेंड लाइन्स में हम किस तरह से यहाँ पर ड्रा करेंगे। तो भैया सबसे पहले तो आप ये ट्रेंड लाइन को क्या करिए, चार्ट में जाइए, चार्ट को यहाँ पर एक घंटे में यहाँ पर कर दीजिए, ठीक है। जब आप चार्ट को यहाँ पर एक घंटे में कर देंगे तो यहाँ पर ये देखिए जो <clears throat> मैंने ये ट्रेंड लाइन ड्रा किया हुआ है, ये ट्रेंड लाइन देखिए ग्रीन वाली, ग्रीन वाली ट्रेंड लाइन आप लोग भी ड्रा करिए। मैंने इसलिए आपको बताया कि नीचे मार्केट आकर के सपोर्ट लेकर के जाएगी ऊपर, उसका रीजन यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए मार्केट ने यहाँ पर सपोर्ट लिया था, मार्केट यहाँ से ऊपर गई थी, यहाँ से ऊपर गई थी, फिर मार्केट नीचे आई, यहाँ पर, यहाँ से फर्दर सपोर्ट लिया, फिर मार्केट यहाँ से ऊपर गई थी, फिर यहाँ से ऊपर गई थी, अब मार्केट फर्दर नीचे आएगी, इसका सपोर्ट लेके फर्दर ऊपर जा सकती है। क्लियर हुआ भैया मेरे? क्लियर हुआ? इस तरह से क्या आपको चार्ट कोई बताता है? अगर बताता होगा तो बताइएगा, बहुत अच्छी बात है, कम से कम आपको सीखने को मिलेगा। क्लियर? तो ये चीज़ को ध्यान रखिएगा, इसलिए मैंने आपको बताया है। और इसीलिए मैंने आपको ये भी बताया कि अगर गलती से इसका ब्रेकडाउन किया मार्केट ने तो फिर आपको नीचे के लेवल बड़े-बड़े खुले हुए हैं, ठीक है ना। आप इस लेवल का प्लीज नोट करिएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्या, निफ्टी का लेवल। अच्छे से आप यहाँ पर नोट करिए प्लीज। बहुत से लोग बोलते हैं, बोला सर थोड़ा सा रोक दिया करो, ये लो मैंने थोड़ा सा रोक दिया, प्लीज आप लोग बना लीजिए। ये, ये, ये ट्रेंड लाइन ड्रा करिए, प्लीज ड्रा करिए, ठीक है। हो गई ड्रा सबकी, चलिए ठीक है। तो हम बैंक निफ्टी के लेवल में चलते हैं। यहाँ पर चलिए हम बैंक निफ्टी का डिस्कस करते हैं, बैंक निफ्टी में किस तरह से हमको ट्रेड करना चाहिए। ये लीजिए, ये आ गया आपके सामने बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन होकर के, ठीक है।
आ गया ना बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन होकर लीजिए। बैंक निफ्टी में भी सारे लेवल्स मैंने आपको बता दिया था, अभी कुछ बताने की यहाँ पर जरूरत नहीं है। डायरेक्ट डिस्कस करते हैं कल के बारे में कि कल हमको क्या ट्रेड करना चाहिए। तो यहाँ पर चलते हैं सीधे सीधे पाँच मिनट के ट्रेड में, यहाँ पर पाँच मिनट के उसमें चलते हैं टाइम फ्रेम में। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में देखिए यहाँ पर क्या बना, एक एम पैटर्न जैसा आपको कुछ दिख रहा होगा, लेकिन ये एम पैटर्न इनवैलिड है, ये चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक ट्रेंड लाइन ड्रा करते हैं। ट्रेंड लाइन यहाँ पर यहाँ ड्रा करेंगे, इसकी ये जो यहाँ नीचे थी और ये वाली ट्रेंड लाइन आप ड्रा करिए इसको, ठीक है। देखिए मैं ट्रेंड लाइन इसीलिए बताता हूँ आपको कि ट्रेंड लाइन में आपको थोड़ा सा सावधानी हो जाती है, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन आप यहाँ पर ड्रा कर लीजिए, क्लियर। चलिए ये ट्रेंड लाइन आपकी नीचे ये पकड़ हो गई ना, ओके। अब यहाँ पर ट्रेड आपको किस तरह से करना है, देखिए जो बैंक निफ्टी है वो भी बिल्कुल अपने नीचे लोअर लो लेवल में उसने क्लोजिंग देने की कोशिश किया है, क्लियर है। तो अब यहाँ पर दो चीज़ हो रही, देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर जिन्होंने पुट बाई किया है, ऊपर की तो बात छोड़ दीजिए, ऊपर तो बहुत दूर हो गया, लेकिन यहाँ पर जिन्होंने पुट बाई किया है उनका भी स्टॉप लॉस अभी तक बैंक निफ्टी ने नहीं लिया है, क्लियर हो चुका है। तो अगर मार्केट बैंक निफ्टी मान लीजिए इस रेंज में खुलती है, रेंज में खुलती है, रेंज में खुल करके आज के लो का ब्रेकडाउन करती है, मतलब आपका यहाँ पर जो लो है ये मान लीजिए कि कितना है, यहाँ पर लो निकालने की कोशिश हम करते हैं, लो यहाँ पर पेंसिल उठाते हैं, पेंसिल निकाल करके यहाँ पर लो जाते हैं, तो ये आपका लो आ गया, ठीक है। हाँ, forty five thousand eight hundred fifty two, clear, forty five thousand eight hundred fifty two. तो अगर इसका लो ब्रेकडाउन करती है कल, कल एक्सपायरी के दिन अगर इसका लो ब्रेकडाउन करती है ना, तो आप यहाँ पर पुट बाई करिए, कोई दिक्कत नहीं, आप यहाँ पर पुट बाई कर सकते हैं। आपका जो नीचे का टारगेट आ रहा है वो आ रहा है forty five thousand six hundred sixty seven का। नोट कर लीजिए, ये ब्लू लाइन आपको यहाँ पर दिख रही है और ये नेक्स्ट दिख रहा है आपको ये ग्रीन लाइन, मतलब forty five thousand five hundred ninety seven का मैक्सिमम नीचे की तरफ आपका टारगेट है। क्लियर हुआ? मैक्सिमम नीचे का इतना ही टारगेट मुझे अभी तक दिख रहा है बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी यहाँ से जिस तरह से निफ्टी में मैंने आपको बताया कि निफ्टी यहाँ से सपोर्ट लेकर ऊपर जा सकती है, इसी तरह से इस बैंक निफ्टी की कहानी है, यहाँ से फर्दर सपोर्ट लेकर के बिल्कुल ऊपर जा सकती है, इसमें कोई शक नहीं है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर आप पुट बाई करते हैं, अगर इसके नीचे यहाँ पर आप यहाँ पर पुट बाई करते हैं तो आपका टारगेट मैंने आपको बता दिया, पहला टारगेट एंड फर्दर टारगेट। यहाँ पर मार्केट में डिसाइड करने दीजिएगा कि मार्केट करना क्या चाहती है। हो सकता है मार्केट यहाँ पर क्या करे, रेंज बनाए, रेंज बना करके अगर मार्केट फर्दर नीचे आती है, मतलब ये forty five thousand five hundred का अगर ब्रेकडाउन करती है तो फिर आपको फर्दर यहाँ पर ये 45,000 तक के लेवल आपको यहाँ पर दिखाने को मतलब मार्केट दिखाएगी। लेकिन यहाँ पर दोबारा मैं आपको एक बिल्कुल सचेत करना चाहता हूँ, ये मेरा लास्ट रेंज था, यहाँ पर ये मेरा लास्ट रेंज था मार्केट की गिरावट का फिलहाल के लिए, इस वीक के लिए। तो मार्केट यहाँ से बिल्कुल यहाँ से रिकवरी कर सकती है, उसमें कोई शक नहीं है। क्लियर हो चुका है बिल्कुल, प्लीज़ इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो पुट का केस आपको समझ में आ गया, ओके। नेक्स्ट है अभी आपका क्या है नेक्स्ट, कॉल का केस। कॉल में मैं आपको बता दिया, यहाँ पर मिल जाए, इससे रिकवरी मिल जाए तब तो बहुत बढ़िया बात है, यहाँ तब तो आप कॉल बाई कर ही लेंगे। लेकिन अगर आपको मान लीजिए रेंज में खुल करके ऊपर जाने लगती तो क्या करेंगे, तो देखिए रेंज में खुलती है मार्केट, यहाँ पर अगर किसी भी टाइम, किसी भी टाइम forty six thousand zero fifty five के ऊपर अगर ये जाती है, forty six thousand zero fifty five के ऊपर ये अगर जाती है तो आपको यहाँ पर फोर्टी सिक्स थाउजेंड वो आपका वन हंड्रेड सेवेंटी फोर का पहला target and forty six thousand two hundred eight zero का आपका दूसरा टारगेट होगा ऊपर की तरफ। क्लियर हो चुका। Forty six thousand one hundred seventy four का आपका पहला target, forty six thousand two hundred eight zero का आपका दूसरा टारगेट यहाँ पर होगा। कब? जब यहाँ पर क्या, यहाँ पर बैंक निफ्टी रेंज में खुल करके ऊपर जाए। मैंने आपको बताया forty six thousand zero fifty five के ऊपर ही आपको कॉल बाई करना है। दोबारा बता रहा हूँ, forty six thousand zero fifty five के ऊपर ही आपको कॉल बाई करना है। उसका आप यहाँ पर रीजन देख सकते हैं, उसका रीजन ये है, यहाँ पर देखिए आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर क्या कॉल वायर एक्टिव हुए थे मार्केट में, इसके बाद यहाँ पर भी कॉल वायर एक्टिव हुए थे, इसके बाद भी यहाँ पर भी कॉल वायर एक्टिव होने की कोशिश किए थे, लेकिन वो फेल हो गए, मार्केट फर्दर नीचे आ गई। तो अगर मार्केट यहाँ से फर्दर यहाँ से जाकर के यहाँ सस्टेन करने की कोशिश करेगी ना forty six thousand zero fifty five के ऊपर, तो आपको यहाँ पर फर्दर थोड़ा सा रिकवरी देखने को मिल सकती है। क्लियर हुआ ये बात? चलिए, ये तो हो गया आपके रेंज में खुलने का। गैप अप गैप डाउन के केस में मान लीजिए कि गैप डाउन खुलती है। अब गैप डाउन का मतलब ये हो गया कि जहाँ पर मार्केट ने क्लोजिंग दिया है, मतलब यहाँ पर जो मार्केट का लो था उसके नीचे मार्केट खुल जाए। यहाँ पर अगर ये नीचे खुल जाएगी तो, तो फिर मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर क्या है, मार्केट फर्दर नीचे खुल करके रिकवरी करने की कोशिश करे। उसका रीजन यही है, यहाँ पर जो पुट बाई किए हैं, यहाँ पर जो पुट बाई किए हैं उनको Profit होने लगेगा, तो मार्केट उनको Profit देगी नहीं, मार्केट ये फर्दर ऊपर जाएगी, तभी आपको यहाँ पर कॉल बाई करने का मौका मिलेगा। सी बाई करेंगे आप और आपका टारगेट, अगर ये गैप डाउन खुल करके आप सी बाई करते हैं तो आपका टारगेट पहला ये होगा, दूसरा आपका टारगेट यहाँ तक का होगा। समझ में आ रहा है कुछ? आना चाहिए समझ में, ठीक है। गैप डाउन के केस में आप पुट नहीं बाई करेंगे, थोड़ा सा कहाँ तक आप वेट करेंगे मैं आपको बताना चाहता हूँ। अगर मार्केट मान लीजिए बड़ा गैप डाउन करता है, इधर कहीं खुलता है भैया, जब क्लोजिंग इसने forty five thousand nine hundred sixty three के अराउंड में इसने क्लोजिंग ही दिया है, तो यहाँ से मान लीजिए गैप डाउन का मतलब हो गया दो सौ पॉइंट। अगर दो सौ पॉइंट गैप डाउन ओपन होता है तो ये करीब करीब forty five thousand seven hundred के अराउंड में गैप डाउन ओपन होगा। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि ये तो मेरा यहाँ पर सपोर्ट का एरिया ही है, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा रुक जाना है, थोड़ा सा वेट करना चाहिए मेरे हिसाब से। बाकी देख लीजिए आपका पैसा है, मेरा देखिए आपका काम है समझाना, आपको यहाँ पर वेट करना चाहिए। वेट करने का मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ भैया कि यहाँ पर क्या है, रिकवरी लेवल है, यहाँ पर ये लेवल आ रहा है ना, ये क्लियर रिकवरी लेवल आ रहा है, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ। इसलिए अगर मार्केट गैप डाउन खुलती है, गैप डाउन खुल करके नीचे आती है, आपको थोड़ा सा यहाँ वेट करना चाहिए। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ से मार्केट रिकवरी ले सकती है, तो अगर नहीं लेती ना मार्केट तो आपको यहाँ पर अच्छा खासा फिर पुट का ट्रेड मिलेगा। अगर ये forty five thousand five hundred के नीचे गई ना तो आपको यहाँ पर फिर बड़ा टारगेट मिलेगा। इसलिए आपको ये थोड़ा सा चीज़ समझना पड़ेगा कि अगर थोड़ा सा आप वेट कर लेंगे ना तो मार्केट अगर आपके डायरेक्शन में जाएगा तो फिर ये बड़ा ट्रेड आपको ट्रेड करने को यहाँ पर मिलेगा। क्लियर हुआ नीचे की तरफ। गैप अप के केस में देखिए, गैप अप के केस में जब तक ये मार्केट आपकी forty six thousand zero fifty five के ऊपर नहीं जाती, ठीक है, यहाँ पर मैं दोबारा आपको बताना चाहता हूँ, मार्केट मान लीजिए यहाँ पर गैप अप यहाँ कहीं ओपन होती है, तो जैसे यहाँ पर गैप ओपन होगी ना, यहाँ पर इसको लिक्विडिटी मिल जाएगी, मतलब यहाँ पर रेजिस्टेंस इसको मिल जाएगा। मेरी बात ध्यान रखिएगा। तो गैप अप के केस में अगर मार्केट ऊपर जाएगी ना तो यहाँ पर फिर आपको यहाँ पर फिर पुट का ट्रेड ढूंढना चाहिए। जब तक, जब तक मार्केट forty six thousand three hundred sixty five के ऊपर सस्टेन नहीं करेगी। तो गैप अप के केस में और यहाँ तक यहाँ पर नहीं करना है आपको कॉल बाई। जब गैप अप खुल जाए, दोबारा आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ, मार्केट मान लीजिए कि गैप अप खुलती है, इधर कहीं खुलती है, तो आपको यहाँ से लेकर के यहाँ तक एरिया आपको यहाँ पर छोड़ देना है, ट्रेड नहीं करना है। जब इसके ऊपर, इसके ऊपर मार्केट ब्रेकआउट करे ना, इसके ऊपर मतलब आपको लेवल बता दिया हूँ forty six thousand three hundred sixty five के ऊपर जैसे ये ब्रेकआउट करती है आप कॉल बाई करिएगा, आपको यहाँ पर अच्छे खासे टारगेट मिलेंगे। वो मिलेंगे फोर्टी सिक्स थाउजेंड आपके फोर हंड्रेड पहला टारगेट होगा, इसके बाद forty six thousand five hundred आपके दूसरे टारगेट होंगे, इसके बाद आपको फर्दर यहाँ तक की मार्केट जाती हुई नजर आएगी। ये जो मैंने मेरा बॉक्स बना हुआ है, लेकिन थोड़ा सा प्लीज़ अवॉइड करिएगा। ये वाला जो रेंज आपको यहाँ पर सपोर्ट आप बना लीजिएगा, ये वाला, ये वाला आपको सपोर्ट यहाँ पर बनाना चाहिए, इसका थोड़ा सा आपको ध्यान रखना चाहिए। ये आपका रेजिस्टेंस का काम करेगा, ठीक है। जब तक इसके ऊपर मार्केट नहीं जाएगी तो कोई भी बड़ी इसमें बढ़त नहीं आएगी, इसलिए इसके ऊपर ही आपको कोई कार्रवाई करना चाहिए, नहीं तो मार्केट क्या करेगी, गैप अप खुल करके ही क्या करेगी, यहाँ पर जाएगी, यहाँ पर फर्दर जा करके और यहाँ से ब्रेकडाउन दे देगी। तो यहाँ पर आपको फिर पुट भी बाई करने का यहाँ पर मौका मिल जाएगा अगर आप एक्टिव ट्रेडर हैं तो यहाँ पर देखिएगा, अगर मार्केट यहाँ फर्दर जाती है तो यहाँ पर से अगर रिजेक्शन कैंडल यहाँ पर कुछ नीचे कैंडल बनाती है ना, तो फिर आप यहाँ पर पुट बाई करिए, फिर आपको फर्दर टारगेट इसका लो का देखने को मिलेगा। मतलब यहाँ पर भी आपको लगभग 200 पॉइंट का यहाँ पर रैली नीचे की तरफ देखने को मिलेगी। ये forty six thousand three hundred से नीचे की मैं बात कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। क्लियर हुआ? तो I hope आप समझ गए होंगे, इसलिए आप ट्रेड करिएगा, इसी तरह से ट्रेड करिए। देखते हैं इसमें कोई ट्रेंड लाइन बनती है तो हम आपको यहाँ पर दिखाते हैं, बनाने की कोशिश करेंगे। तो चलते हैं यहाँ पर हम सीधे सीधे यहाँ पर पंद्रह मिनट के चार्ट में। पंद्रह मिनट के चार्ट में जब जाते हैं तो यहाँ पर ट्रेंड लाइन ढूंढते हैं कि ट्रेंड लाइन कुछ मिल रही कि नहीं मिल रही है। देखिए दोस्त, तो यहाँ पर ट्रेंड लाइन तो फिलहाल नहीं मिल रही कोई भी, ठीक है। कोई भी ट्रेंड लाइन यहाँ पर मुझे नज़र तो अभी आ नहीं रही। ऊपर की तरफ ट्रेंड लाइन तो है, लेकिन ऊपर की तरफ आपको क्या करना है, ट्रेंड लाइन ऊपर की तरफ तो कई ट्रेंड लाइन मिल रही है, लेकिन ऊपर की तरफ तो इतना बड़ा हो नहीं सकता। बट यहाँ पर देखते हैं एक बार, चलिए कोशिश करते हैं बनाने का। इससे अगर लेते हैं हम और इसका एक बार इसका बना देते हैं इस तरह से, ठीक है। अब इसका आपको कोई काम नहीं है, ये वाला जो आपका रेड वाली थी ना ये ट्रेंड लाइन, यहाँ पर जस्ट मिनट, इसका भी आपको कोई काम नहीं है, यहाँ पर ये कोई काम की नहीं है, इसको आप डिलीट कर सकते हैं। ये लीजिए, मैंने डिलीट कर दिया। अब ये जब आपकी ग्रीन वाली लाइन है ना, इसको आप यहाँ पर रेड कर दीजिए। भैया मैं बना रहा हूँ, प्लीज़ आप भी बना लीजिए, काम आएगा, बाकी मर्जी आपकी है, सीखना आपका काम है, क्या होगा, ठीक है। ये लीजिए, ऊपर का ट्रेंड लाइन मैंने बना दिया ना, तो ये ऊपर की ट्रेंड लाइन ये तब काम करेगी, रिस्पेक्ट करेगी। देखिए मैं आपको यही बताना चाह रहा था, ऊपर का ट्रेंड लाइन ये तब रिस्पेक्ट करेगी जब इसका ब्रेकआउट करेगा ना यहाँ पर मार्केट, जो मैं आपको बताया था forty six thousand three hundred का जब ये ब्रेकआउट करेगा ना ऊपर की तरफ, तो फिर मार्केट यहाँ तक जाएगी, ठीक है। और यहाँ से जो ये ट्रेंड लाइन है ना, फिर यहाँ से मार्केट रिजेक्शन ले सकती है। इसलिए मैंने आपको यहाँ से लेकर के यहाँ तक का टारगेट आपको दिया था forty six thousand three hundred से लेकर के और आपका forty six thousand six hundred तक का लेवल आपको दिया था। मुझे ज़्यादा लेवल देना ही नहीं। क्लियर हुआ? तो ऊपर वाले ट्रेंड लाइन को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। ओके, समझ गए। तो ये फिलहाल तो यही ट्रेंड लाइन बन रही, लेकिन प्लीज़ भैया दोबारा मेरे दोस्त, मेरे बड़े भाई, मेरे छोटे भाई, आप सबको यही बताना चाहता हूँ, इस लेवल का आपको प्लीज़ ध्यान रखना चाहिए। ये लेवल मैंने बार बार ये बताया हुआ है कि आपका forty five thousand सिक्स हंड्रेड सेवेंटी सिक्स से लेकर के forty five thousand five hundred तक का लेवल का बहुत बहुत ही मतलब रिकवरी वाला लेवल है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और यहाँ से मार्केट रिकवरी कर सकती है, और अगर यहाँ से गिरेगी तो फिर एक आपको अच्छा खासा शार्प आपको यहाँ पर मतलब सेलिंग मिलेगी, इस चीज़ का ध्यान रखें। ओके, तो इसी के साथ मैं अपनी वीडियो को बाइंड अप करना चाहता हूँ। आई होप आपको बहुत सारे लेवल्स मिले होंगे, बहुत सारी चीज़ आपको समझ में आई होगी, और इसी तरह से आप ट्रेड करेंगे, अपने पैसे का, अपने कैपिटल को ध्यान रखेंगे। और इसी के साथ मैं अपने वीडियो को बाइंड अप करता हूँ। ओके, बाय बाय। और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना हुआ मत जाइएगा। Thank you so much and enjoy करिए। Bye bye, good night.